कि मतलब ayodhya इसमें विशेष करके नेपाल से ज़्यादा लोग रहेंगे इसमें।
अच्छा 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 अच्छा
हाँ, नेपाल की संख्या 1000 तो उनकी संख्या नेपाल से।
जी। ram mandir का निर्माण कार्य हो या यहाँ पर बन रहे इन सेट्स में होने वाला हवन कुंड हो, ये काम करने के लिए आए सारे बिहार बक्सर से ही आए हैं, क्योंकि आप लोग वहाँ कुशल होते हैं ये कार्य करने में।
हाँ, जिला बक्सर का है। हम लोग जाति केवट है।
अरे वाह, जय श्री राम।
भगवान को जय श्री राम, जय श्री राम। केवट जो है भगवान के मित्र जो है ना, वही।
आप तो पूजनीय हैं, समझ लीजिए। भगवान की नैया जिसने पार लगाई वो था केवट।
हाँ, वही हम लोग सब है, आप सब।
जय श्री राम, जय ayodhya धाम। स्वागत है आपका नए वीडियो में the stroller YouTube channel पे। अभी मैं हूं ayodhya में और ayodhya में प्रभु श्री राम भगवान के मंदिर के उद्घाटन की तारीख बहुत ही ज्यादा पास आ चुकी है और साथ ही साथ यहाँ पे तैयारियां भी जोरों शोरों से है। और प्रभु के आने की खुशी में ना सिर्फ यहाँ पर तैयारियां जोरों शोरों से चल रही हैं, सजावटें जोरों शोरों से चल रही हैं, बल्कि यहाँ पर आने वाले समय में प्राण प्रतिष्ठा की तारीख 22 जनवरी 2024 से पहले कई स्थानों पर यज्ञ इत्यादि का भी आयोजन होने वाला है। भव्य यज्ञ भी होने वाला है और भव्य राम कथा भी होने वाली है। तो ऐसी ही एक लोकेशन पर हम आप पहुंचे हैं जो अपने आप में अद्भुत है। तो ऐसी खूबसूरत लोकेशन पे हम पहुंच चुके हैं जहां पर यज्ञ भी होने वाला है और साथ ही साथ प्रभु श्री राम भगवान के आराध्य हमारे भोले शंकर, उनकी शिवलिंग पर रुद्राभिषेक भी होने वाला है। मगर इसमें कुछ खास कहाँ है, तो इसमें खास कुछ ऐसा है कि जो इस संख्या होने वाली है, चाहे वो यज्ञ कुंड की हो और वो शिवलिंग की हो, वो बहुत बड़ी है। इसके बारे में बताता हूँ अंदर की ओर चल करके। बाकी यहाँ से आप कुछ कुछ देख पा रहे होंगे कि कौन सी लोकेशन पे हम आ चुके हैं। वैसे उन लोगों को बता देता हूँ जो लोकेशन के बारे में नहीं जानते हैं, ये लोकेशन पड़ती है ayodhya बाईपास से लेफ्ट साइड। अगर आप लखनऊ जा रहे हो तो बाईपास पर आओगे, लेफ्ट साइड नदी के किनारे बहुत बड़े प्रांगण में ये प्रायोजन किया जा रहा है। चलिए अंदर चलते हैं और आपको बताते हैं कि अंदर वाकई में क्या होने वाला है 15 जनवरी से लेकर के 25 जनवरी तक। तो जब आप पूजा प्रांगण के अंदर आते हैं तो आपको पहला व्यू जो दिखता है वो कुछ ऐसा दिखता है। चारों ओर केसरिया ध्वज फहराता हुआ प्रभु श्री राम भगवान के नाम का, और बाएं तरफ आप देखेंगे तो बहुत बड़ा सेट दिखता है जो कि कांस का बनाया गया है। कांस क्या होता है, गांव में कांस एक घास होती है, दूब भी बोला जाता है अवधि में। इसका छपरे वगैरह बनाने में बहुत प्रयोग किया जाता था और बहुत खूबसूरत इसके छपरे, मतलब आसानी से नहीं बनते, बहुत कठिनाई से बनते हैं और बहुत कॉस्टली भी होते हैं। उसका प्रयोग करके यहाँ पर बहुत बड़ा सा सेट बनाया गया है लेफ्ट साइड में। और राइट साइड का तो भाई पूछो ही मत, इतने ज़्यादा सेट्स बनाए गए हैं उसी घास का प्रयोग करके। तो ये जो सेट्स बनाए जा रहे हैं क्यों बनाए जा रहे हैं, इसको दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले हम चलते हैं अपने राइट साइड वाले सेट्स में और बताते हैं आपको कि आखिर इन सेट्स की संख्या कितनी है और यहाँ पर क्या होने वाला है। तो अभी हम आ चुके हैं उस राइट पार्ट में जहाँ पर शिवलिंग की स्थापना होने वाली है। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं किस प्रकार से खूबसूरत तरीके से यहाँ पर सेट्स बनाए गए हैं और इन जो सेट्स को बनाया गया है, जो छपरे का प्रयोग करके इन्हें बनाया गया है, इनका उद्देश्य क्या है मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली जो ये सेट्स है, पहले इनकी संख्या के बारे में बात कर लेते हैं। तो इनकी संख्या यहाँ पर होने वाली है 1008। मतलब यकीन नहीं होता, 1008 इस प्रकार के 1008 सेट्स पूरे प्रांगण में यहाँ बनाए गए हैं। पूरा हम घूम के आपको दिखाएंगे 1008 सेट्स जो बनाए गए हैं।
क्यों बनाए जा रहे हैं ये भी आपको बताता हूँ। तो देखो भैया, ऐसा है हमारे प्रभु श्री राम आ रहे हैं और पूरा ब्रह्मांड, पूरी पृथ्वी हमारी मगन होकर के नाच रही है और साथ ही साथ हमारे भोले शंकर वो भी अभिवादन और अभिनंदन कर रहे हैं हमारे प्रभु श्री राम भगवान का। और उनका अभिनंदन करने के लिए यहाँ पर इस तरीके के सेट्स बनाए गए हैं, इस तरीके के सेट्स बनाए गए हैं। अब इसके आगे क्या होगा, तो इसके आगे 15 जनवरी से लेकर के 25 जनवरी तक इन खूबसूरत से सेट्स में शिवलिंग की स्थापना की जाएगी और साथ ही साथ रोज सुबह 4 बजे यहाँ पर शिवलिंग का रुद्राभिषेक किया जाएगा। 15 से लेकर के 25 तक 1008 शिवलिंगों में एक साथ रुद्राभिषेक किया जाएगा। सोचिए, मतलब आप सोचोगे ना, सोच के गूज़बम्प्स आ जाते हैं। और अगर बात करें इन सेट्स की, तो ये सेट्स इतने परफेक्टली बनाए गए हैं और साथ ही साथ आप इधर देखोगे तो अंडर कंस्ट्रक्शन भी है और इन्हें कंप्लीट जो होता है ये सेट इस तरीके से होता है। देखो, खैर अभी इसमें एक चीज़ बाकी है, शिवलिंग की स्थापना होना। बाकी आप देख सकते हो ऊपर ध्वज भी लगाया गया है और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा का पूरा सेट आपको सामने दिख रहा है। तो इस तरीके से ऐसे 1008 सेट्स बनाए गए हैं इस प्रांगण में, जिसके बारे में मैं आपसे कह रहा था कि ये बहुत ही ज़्यादा खास है। यही खास है भाई, 1008 की संख्या में शिवलिंग का स्थापना, 1008 की संख्या में लगातार रोज सुबह 4 बजे 15 तारीख से 25 जनवरी तक भाई शिवलिंग का रुद्राभिषेक होने वाला है। एक साथ 1008 जगह पे 1008 जजमान होंगे, 1008 पंडित जी होंगे। और जो यहाँ पर गूंज होगी राम नाम की और भोले बाबा के नाम की, वो किस कैसी होगी मतलब इमेजिन ही कर सकते हो फिलहाल। बाकी जब होगा तो आप सभी देखेंगे। और उसके बाद 26 जनवरी को यहाँ पर भंडारा होगा, ये सारी चीज़ें होने के बाद। और ये जो हो रहा है ये कौन से बाबा की देन है, किस महाराज जी की प्रेरणा से हो रहा है, अगर हम बात करें तो वो है नेपाली बाबा। और नेपाली बाबा के बारे में कहा जाता है कि इनके 200 से अधिक यज्ञ मध्य प्रदेश में हो चुके हैं। मध्य प्रदेश में 200 से अधिक यज्ञ हो चुके हैं, इसलिए ऐसा माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश का एक बहुत बड़ा तबका यहाँ आने वाला है इन यज्ञ में और शिवलिंग के रुद्राभिषेक में प्रतिभाग करने के लिए। फिर चाहे वो प्रभु श्री राम भगवान के भव्य राम मंदिर का निर्माण कार्य हो या यहाँ पर बन रहे इन सेट्स में होने वाला हवन कुंड हो या यज्ञ का कुंड हो, इन सभी के पीछे शिल्पकारों का हाथ होता है। प्रखर और कुशल शिल्पकार जिनके मदद से इस तरीके के भव्य आकृति हम बना पाते हैं। और यहाँ पर काम चल रहा है तो हमारे सामने एक चाचा जी हैं, इनसे आइए पूछते हैं ये कहाँ के हैं और कितने दिन से इस काम में लगे हुए हैं। कहाँ से हैं आप?
हम लोग बक्सर जिला का है और गांव गंगौली है। और यहाँ हाँ एक महीना हो गया, एक महीना से काम करते हैं हम लोग।
बक्सर जिला से हैं। अच्छा, कब से यहाँ पर ये यज्ञ एक महीने से काम चल रहा है?
अभी ये जगशाला है ना, 14 तारीख को ख़त्म होगा, वही थी हम लोग पूरा कर देंगे।
जी। कार्य आप 14 तारीख को खत्म करेंगे और 15 तारीख से यहाँ पर,
हाँ, जल धारा 14 तारीख है, 25 तारीख है ख़त्म होगा जग, 9 दिन चलेगा जगशाला।
हाँ, 25 तारीख तक चलेगा। तो आप बक्सर से हैं और आप सभी लोग बक्सर से हैं?
हाँ, बक्सर का हम लोग, हाँ बक्सर जिला का है।
जितने लोग ये काम करने के लिए आए सारे बिहार बक्सर से ही आए हैं, क्योंकि आप लोग वहाँ कुशल होते हैं ये कार्य करने में।
हाँ हाँ, जिला बक्सर का है। हम लोग जाति केवट है।
अरे वाह, जय श्री राम।
भगवान को जय श्री राम, जय श्री राम। केवट जो है भगवान के मित्र जो है ना, वही, हाँ वही हम लोग सब है, सब केवटे हैं, 70 आदमी है।
आप तो पूजनीय हैं, समझ लीजिए। भगवान की नैया जिसने पार लगाई वो था केवट। चलिए,
और बाबा सब प्रोग्राम रखे हैं अपना कुटिया पर, खाने पीने।
तो घर पे जब घर पे जब लोगों को बताते हैं कि जहाँ राम मंदिर बन रहा है भव्य, वहाँ पर यज्ञ के लिए हम इस तरीके का कार्य कर रहे हैं, तो लोग प्राउड फील करते हैं, गर्व की भावना आती होगी लोगों में।
का। जी जी हाँ, बहुत खुशी होता है, बात ये सब सुन के।
और घर भी जाकर के बक्सर में बताएंगे ना लोगों को कि हमने वहाँ पर काम किया है।
जी सब सुनते हैं, सब जाते हैं, सब भेजते हैं आप लोग, तो सब जाते हैं, सब यूट्यूब पर आते हैं, सब चैनल पर।
दिखाते हैं मोबाइल पे दिखाते हैं ना, हम सब दिखाते हैं। आगे भैया सब बोलते
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो हम लोग 14 तारीख के ये काम पूरा कर देंगे और जलधारा है 14 तारीख को।
आप ओपनिंग तक रुकेंगे ना मंदिर के,
हैं। हाँ
हाँ रुकेंगे सब।
जब तक मंदिर का उद्घाटन होगा दर्शन करके
हाँ रुकेंगे ना, 22 तारीख तक।
हाँ तब तक रुकेंगे,
जाएंगे ना रामलला के?
अरे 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 अरे
हाँ रुकेंगे। और हम लोग सब डेली घूमते हैं, भगवान के जाते हैं, दर्शन करते हैं।
चलिए, आप लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं। एक महीने से आपको बता दूं, नदी का एरिया है, इसलिए यहाँ पर ठंड भी बहुत होती है।
बहुत ठंड भी बहुत है। हाँ
यहाँ पर जब सोना होता होगा रात में तो बहुत ठंड होती होगी। आम जगहों पर भी आप देखते हैं नदी का एरिया रहता है तो ठंड बहुत होती है, और उसमें जो है एक महीने लगातार कार्य करना ये आसान नहीं होता।
जी जी, जय श्री राम, जय श्री राम।
चलिए, जय श्री राम भैया। आपने देखा अभी शिल्पकारों को, जिनकी मदद से, जिनके कठिन परिश्रम से, अथक प्रयास से ये कार्य यहाँ पर हो रहा है। और इस प्रकार का सुंदर सा शिवलिंग का रुद्राभिषेक करने के लिए सुंदर सी आकृति की इस प्रकार के सेट्स यहाँ पर बनाए जा रहे हैं। मतलब, और सबसे खास मैं आपको एक बात बताता हूँ, यहाँ पर ना आपको विश्वास ही नहीं होगा कि ये मतलब हाथों से बनाए गए हैं, लगता है ऐसा मशीन से क्राफ्ट कर दिया गया है, क्योंकि एक एक सेट बराबर बना हुआ है। देखो एक एक सेट, मतलब ऐसा लगता है एनिमे वर्ल्ड में आप आ गए हो। एनिमे वर्ल्ड आप समझते हो? एनिमे वर्ल्ड बेसिकली कंप्यूटर से डिजाइन किया जाता है, इस तरीके का एक वर्ड होता है जो एकदम परफेक्ट होता है। तो उसी तरीके का फील यहाँ पर आता है, आपको एकदम लगेगा कि सब कुछ परफेक्ट है भाई, कुछ भी आगे पीछे नहीं है। एक एक लाइन आप देखोगे जब तो एकदम परफेक्ट लगेगा। बाय the way, आपको सबसे ज़्यादा खूबसूरत कैसे लगेगा आसमान से देखने में, चलिए दिखाता हूँ आपको। तो दोनों तरफ के कुंड दिखाने के बाद हम आ चुके हैं एक ऐसी जगह पे जहाँ पर जो जजमान आने वाले हैं और साथ ही साथ जो ब्राह्मण गण आने वाले हैं, जो कि रुद्राभिषेक करवाएंगे और साथ ही साथ यज्ञ करवाएंगे, उनके रहने की व्यवस्था जहाँ पर होने वाली है वो आपको दिखाते हैं। क्योंकि संख्या बहुत अधिक है, 1000 तो जजमान और 1000 ब्राह्मण और 108 जजमान, 108 ब्राह्मण, और साथ ही साथ यहाँ के व्यवस्थापक, यहाँ के जो व्यवस्था करने वाले कर्मी रहेंगे उनकी भी संख्या बहुत ज़्यादा होगी। इस वजह से उनके रहने का जो अरेंजमेंट है वो कहाँ है, कैसा है, आपको दिखाता हूँ। 108 यज्ञ के हवन कुंड के प्रांगण के पीछे ही काफ़ी बड़ा भव्य दिखने वाला टेंट सिटी डेवलप किया गया है, जिसे आप यहाँ पर अभी आप सामने देख रहे हैं। मतलब ये काफ़ी बड़े आकार का है और यहाँ पर कई सारे ब्राह्मणगण निवास करेंगे, क्योंकि उनके रहने के लिए नदी के किनारे की जगह है, तो यहाँ पर आसानी से इतने होटल्स भी नहीं है कि आप 1000-1500 लोग रह सकें, इसलिए यहाँ पर उनका प्रबंध किया गया है टेंट सिटी का निर्माण करके, जो अभी आप देख रहे हैं। और इन टेंट्स के आकार की बात करें तो काफ़ी बड़ा है, जो कि आपको पानी से और हवा, तूफान इत्यादि से बचाएगा। बस यहाँ पर रेत है, ये बात है, तो थोड़ा इसका इशू आएगा, लेकिन जो राम नाम जपने आते हैं उन्हें कोई इशू नहीं दिखता, मस्त जपते हैं और मस्त एंजॉय करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और अब हम आपको दिखाने चल रहे हैं जजमानों का टेंट सिटी, जहाँ पर जजमान रहने वाले हैं। आपको पता होगा कोई भी पूजा संपन्न नहीं होती जब तक उसमें एक जजमान ना हो और एक ब्राह्मण जी ना हो। तो जजमानों का जो टेंट सिटी है, उनके रहने का जो व्यवस्था है वो कहाँ है, दिखाता हूँ आपको।
तो अभी आप जो सामने प्रांगण देख रहे हैं ये है जजमान गण का रहने का प्रबंध। इन टेंट सिटी में जजमान रहने वाले हैं जो कि 1000 शिवलिंग का रुद्राभिषेक करवाएंगे। उनके रहने का यहाँ पर व्यवस्था प्रबंध होने वाला है। कैंटीन वगैरह जो उनके खाने पीने की व्यवस्था होगी यहाँ पर ही होगी और उसके लिए एक अलग से प्रांगण बनाया गया है, उधर फिलहाल हमें जाने का अनुमति नहीं है। तो अभी हम आ चुके हैं लेफ्ट वाले प्रांगण में, जो बहुत बड़ा सेट बनाया गया है, जिसके अंदर 108 कुंड स्थापित किए गए हैं, यज्ञ कुंड स्थापित किए गए हैं, जहाँ पर लगातार अनवरत यज्ञ होने वाला है 14 से लेकर के 25 जनवरी तक, यानी कि प्रभु की जो है प्राण प्रतिष्ठा भी होती रहेगी और साथ ही साथ यहाँ पर 108 हवन कुंडों में, माफ कीजिएगा, यज्ञ कुंडों में यज्ञ भी होता रहेगा। और अंदर का जो यहाँ का माहौल है कुछ इस प्रकार का है, आप देख सकते हैं 108 यज्ञ कुंड इस प्रकार से बनाए गए हैं जहाँ पर अनवरत यज्ञ होता रहेगा। और साथ ही साथ आप यहाँ पर देखेंगे दिल जैसी डिजाइन भी बनाई गई है जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है, काफ़ी ज़्यादा मनमोहक लग रही है। और काफ़ी बड़ा सेट जो है यहाँ पर दिया गया है जिससे धूप या बारिश में कोई भी किसी प्रकार की समस्या यहाँ पर ना हो। तो यहाँ पर जो 108 यज्ञ कुंड में लगातार जो राम नाम यज्ञ होगा वो करने के लिए 108 वेद पाठक जो होंगे वो आएंगे उज्जैन से, और उज्जैन से आने वाले वो 108 वेद पाठक लगातार यहाँ पर यज्ञ करेंगे। और जो इनके जजमान होंगे, यानी कि जो यज्ञ पूजा को समापन करवाएंगे, जो लगातार वहाँ पर बैठ के यज्ञ करवाएंगे, वो जो जजमान होंगे वो पूरे भारतवर्ष से आएंगे। फिर चाहे वो मुंबई हो, बैंगलोर हो, तमिलनाडु हो, मतलब पूरे इंडिया से, पैन इंडिया से लोग यहाँ पर आने वाले हैं इस कार्य को करने के लिए। जय श्री राम महाराज जी।
जय श्री राम।
अभी हमारे साथ महाराज जी उपलब्ध हैं जो कि यहाँ का व्यवस्था देख रहे हैं। महाराज जी, कुछ यहाँ के कार्यक्रम के बारे में थोड़ी सी जो है जानकारी हमें दीजिए, कैसा यहाँ का भव्य कार्यक्रम होने वाला है?
यहाँ का कार्यक्रम अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम ये होने जा रहा है अब की बार, जिसमें इसके मुख्य जो हमारे अध्यक्ष के रूप में महाराज जी हैं, परम तपस्वी संत श्री आत्मानंद दास नेपाली बाबा जी महाराज, उनके उत्तराधिकारी हमारे बगल में हंसराज दास जी महाराज और नागा बाबा जी महाराज, इनके देख रेख में ये सारा कार्यक्रम चल रहा है।
जी प्रणाम महाराज
यहाँ पर ये जो यज्ञशाला सामने देख रहे हैं, इसमें 100 हवन कुंड बने हुए हैं।
जी। जी।
100 हवन कुंड में इसमें 1100 जोड़े बैठकर हवन इत्यादि करेंगे।
जी।
ये कार्यक्रम 14 जनवरी से लेकर के 25 जनवरी तक कंटिन्यू चलता रहेगा।
जी।
इस साइड में आप देख रहे हैं जो शिव कुंज बना हुआ है, 1008 ये शिव कुंज बने हुए हैं और सभी कुंजों में 4-4 लोग बैठेंगे सब में, और 24 घंटे अनवरत रामधुन चलता रहेगा इसमें, सीताराम सीताराम सीताराम।
जी। जी।
उसके बाद ये बहुत ही मतलब इसमें विशिष्ट लोग भी आ रहे हैं। हमें उम्मीद है कि मुख्यमंत्री जी का भी स्वीकृति मिला हुआ है, उनको भी समय मिलेगा तो लगभग आएंगे, जहाँ तक उम्मीद है उनकी स्वीकृति मिल चुकी है।
जी।
और भी बड़े बड़े मंत्री लोग इसमें आने वाले हैं, सब लोग आने वाले हैं और बहुत दूर दूर से लोग, मुंबई से, दिल्ली से, कलकत्ता से जजमान बनने के लिए विशेष लोग इसमें आ रहे हैं।
जी।
और इसमें वैदिक विद्वानों की भी संख्या लगभग लगभग 108 है और उनके द्वारा सारे वेद मंत्रों का उच्चारण करके बड़े ही वैदिक विधि विधानों के द्वारा हवन का कार्यक्रम किया जाएगा।
जी। जैसा कि आप मुझे बता रहे हैं कि यहाँ पर 4 जोड़े बैठने वाले हैं, वो जो शिव भगवान की पूजा होगी, जो रुद्राभिषेक होगा उसके लिए,
हाँ हाँ हाँ, 1000 अलग अलग कुंज है उस सभी में एक में एक।
तो 1000 में 4 लोग एक एक में बैठेंगे, तो 4000 जो संख्या होने वाली है जजमानों की, ये संख्या पूरे देश से आएगी या ayodhya के लोग रहेंगे?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नहीं नहीं, ये कहीं मतलब इसमें विशेष करके नेपाल से ज़्यादा लोग रहेंगे इसमें। हाँ, नेपाल की संख्या 1000 तो उनकी संख्या नेपाल से, बाकी और जो 3000 संख्या हमारी है वो जहाँ तहाँ से, ayodhya से, कुछ काशी से, कुछ जहाँ तहाँ करके ऐसे लोग रहेंगे।
अच्छा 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 जी।
ये 4000 की संख्या इसे पूरा की जाएगी।
और जो वेद जो पढ़ने वाले व्यक्ति होंगे और ब्राह्मणगण होंगे, वो ayodhya से रहेंगे या वो भी?
जी, ayodhya से मैं आचार्य शशि भूषण शास्त्री खुद इस के आचार्य हूँ और विद्वान भी ऋषि उज्जैन से आ रहे हैं।
जी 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 जी।
उज्जैन से सब वैदिक ब्राह्मण आ रहे हैं, काशी से भी आ रहे हैं और ayodhya से, तीनों जगह से आ रहे हैं।
मेरी यहाँ पर एक ब्राह्मणगण से बात हो रही थी, वो कह रहे थे कि बाबा नेपाली जी का जो प्रभाव है मध्य प्रदेश में बहुत है, तो वहाँ से भारी संख्या आने की उम्मीद है। ये बात?
नहीं, नेपाल वो बिल्कुल सही बात है। जैसे अभी जो आपको ज्ञात होगा कि अभी जो मुख्यमंत्री वहाँ के नए हमारे श्रीमान मोहन यादव जी बने हुए हैं, वो खुद महाराज जी के शिष्य हैं।
जी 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 जी
ऐसे जगह उनके यहाँ भी हुआ था उज्जैन में, तो उसमें खुद वो जजमान बने हुए थे।
जी जी
जो जहाँ जजमान बनेंगे लोग, ठीक उसी तरह वो भी जजमान वहाँ बने हुए थे। और महाराज जी के आशीर्वाद से ही उन्होंने महाराज जी ने पहली भविष्यवाणी कर दिया था कि बेटा तुम एक दिन समय आएगा तो पूरे प्रदेश को संभालोगे, और वो आज चरितार्थ हुआ।
जी जी।
मोहन जी ने मिलने भी महाराज जी से उज्जैन में अभिषेक किए और मिलने भी आए थे। जी
चलिए, और जो जजमान लोग आएंगे यहाँ पर और जो वेद ज्ञात का जी वेद पाठन करने के लिए आएंगे, पाठ करने के लिए, तो वो उनके रहने वहने का व्यवस्था भी यहीं पर टेंट सिटी बना करके।
हाँ, ये पूरे देश से, अपने पूरे देश के कोने कोने से। हाँ हाँ, ये जो टेंट सिटी देखिए बन रहा है, सारी टेंट सिटी बन रही है।
जी जी
इसमें 1000 टेंट सिटी ये बना हुआ है, प्लस 100 VIP इधर से वो बन रहा है।
जी।
हाँ, 100 VIP बन रहा है।
जो विशिष्ट अतिथि होंगे उनके भी रहने का व्यवस्था और भोजन के लिए भी रोज का व्यवस्था यहीं पर ही होने वाला है,
इस सारी व्यवस्था सबके लिए रोज प्रतिदिन 1 लाख आदमी की भोजन की व्यवस्था प्रतिदिन की व्यवस्था की गई है।
15 से लेकर के 25 तक।
हाँ, 14 से लेकर के 25 तक 1 लाख आदमी का भोजन की व्यवस्था प्रतिदिन की गई है यहाँ पर।
हाँ। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी हाँ, जय श्री राम, जय श्री राम।
जय श्री राम। तो फिलहाल की वीडियो में इतना ही। अब मिलते हैं आपको ऐसे ही किसी खूबसूरत वीडियो के साथ। ayodhya में प्रभु श्री राम भगवान की प्राण प्रतिष्ठा जैसे जैसे पास आती रहेगी, वैसे वैसे मैं आपको हर प्रकार के वीडियोस के माध्यम से जानकारी शेयर करता रहूंगा। आप जैसा कि यहाँ पर 1008 शिवलिंग का रुद्राभिषेक और 108 यज्ञकुंड का निर्माण हो रहा था, तो मैंने आपके साथ शेयर की। तो इसी प्रकार की जानकारियों को प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नए हैं तो, और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे आगामी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आपको पता चल जाए कि आपको राम मंदिर के दर्शन करने के लिए कैसे आना है, कहाँ कहाँ और जाना है, जिससे आप आसानी से घूम सके। बाकी मिलते हैं आपको नए वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, जय ayodhya धाम।